अगर आपने अब तक राशन कार्ड को आधार से लिंक नहीं किया है तो जल्द कर लें। दरअसल केंद्र सरकार ने लाभार्थियों को एक और बड़ा मौका दिया है। पहले राशन को आधार से जोड़ने की लास्ट डेट 31 मार्च थी, लेकिन अब इसे बढ़ाकर 30 जून कर दिया गया है। विभाग ने इसके लिए नोटिफिकेशन जारी भी किया है। आइए बताते हैं कि आपको घर बैठे राशन को आधार से लिंक कैसे करना है। गौरतलब है कि राशन कार्ड के लाभार्थियों को सरकार की तरफ से कम दाम में राशन मिलता है। केंद्र सरकार के one nation one ration card योजना के तहत देश में लाखों लोगों को लाभ मिल रहा है। राशन कार्ड के और भी कई लाभ हैं। आप आधार कार्ड को राशन कार्ड से लिंक करके one nation one ration card योजना के अंतर्गत देश के किसी भी राज्य की राशन कार्ड की दुकान से राशन प्राप्त कर सकते हैं। अब आपको बताते हैं कि ऑनलाइन कैसे लिंक करना है। सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। अब आप अपना पता जिला राज्य सहित भरें। राशन कार्ड बेनिफिट के ऑप्शन पर क्लिक करें। अब Aadhaar number, ration card number, email address और मोबाइल नंबर भी भरें। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ये ओटीपी भरते ही आपके स्क्रीन पर प्रोसेस कंप्लीट का मैसेज मिलेगा। आप चाहें तो ऑफलाइन भी राशन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं। इसके लिए आपको ज़रूरी दस्तावेजों जैसे आधार कार्ड की कॉपी, राशन कार्ड की कॉपी और राशन कार्ड धारक की passport size photo ration card केंद्र पर जमा करना होगा। आप चाहें तो राशन कार्ड केंद्र पर अपना आधार कार्ड का बायोमेट्रिक डेटा वेरिफिकेशन भी करा सकते हैं। Bureau report, Khatpat news.